Hey guys, this is Pawan and you're watching StudySkillSuccess. Guys, MHRD ने एक article release किया है, जिसमें उन्होंने सूचना दी है कि एक particular जगह है, उन पर exams को conduct नहीं करवाय जाएगा. और साथी साथ बोला है कि जो परिक्षा देने के लिए कुछ rules and regulations निकाले गए हैं, अगर आप exam देते हैं तो आपको उन rules and regulations की पालना करने पड़ेंगी. यह जो rules and regulations और उपर जो आपको बताया था, यह पूरा article जो है, वो CBSC board exams के लिए निकाला गया है, लेकिन MHRD ने बोला है कि यही same rules and regulations जो है, वो JEE और NEET के लिए भी लागू होने वाले हैं, तो सभी students के लिए इंपोर्टन हो जाता है, लेकिन कुछ ऐसे rules भी है, जो बारे में detail में discussion करेंगे, वीडियो काफी जादा important होने वाली है, तो वीडियो कों तक जरूर देखिएगा, चलिए शुरू कर लेते हैं, सबसे पहले देखते हैं, कोच एक instructions, तो बोला गया है कि CBSC दस्वी और बार्वी परिक्षा centers उन शेत्रों के स्कूलों में नहीं बना जाए जाएगा, ऐसे स्कूल से परिक्षा के अंदर हटा दिया गया है, इसकी जानकरी बोर्ड ने website के माध्यम से परिक्षार्तियों के स्वालों के जवाब में दिया है, बोर्ड ने परिक्षा के अंदर बदलाव को लेकर विबिन परशनों का जवाब website पर डाला है, इसक पारदर्शी बोतल में अपना खुद का हैंड सैनेटाइजर लेकर जाना होगा ठीक है आपको हैंड सैनेटाइजर जो हाँ वो खुद का लेकर जाना होगा रूल नंबर बन तो यह हो गया और यह जो रूल है वो नीट जेई और सीबियसी तीनों के लिए लागू होता है सबी सभी शात्रों को मास्क या कपड़े से अपनी नाक में मूँ को डखना होगा सेम रूल नीट जेई और सीबियसी तीनों के लिए लागू होगा सेकेंड है कि सभी शात्रों को फिजिकल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करना होगा यह भी नीट जेई और सीबियसी तीनो के लिए लागू होगा चलिए नेक्स्ट अपना नेक्स्ट है कि पैरेंट्स को अपने बच्चों को बताना होगा कि करोना वाइरस को फेलने से रोकने के लिए विक्या साफदन्या बरते ठीक है उनको अवेर करना होगा पैरेंट्स को ठीक है ये भी तिनों के लिए लागू ह किये जाए या फिर उसके एक्साम वगएरा को कैंसल वगएरा जो भी उनका रहता है वो करेंगे और यह भी नीट जे एंड सीवेसी तीनों के लिए लागू होगा नेक्स्ट आपके प्रिक्षा देते समय शात्रों को सभी निर्देशों का सकती से पालन करना होगा नेक्स्ट लेकर कॉफ भी ज्यादा इंस्ट्रक्शन दी हुई होगी तो वह आप जरूर पढ़िएगा नेक्स्ट आपना प्रिक्षा की समयावदी डेट शुट और एड्मिट कार्ड में लिखी होगी आपकी अवदी तो आपको पता है तीन गंटे का आपके एक्जाम होता है डाई लेक्षाम के लिए पर्शन पत्र सुबह सबादस बजे बाटे जाएगे यह थोड़ा अलेग रहेगा ठीक है तो इस पर आप ज्यान ना दे 15 मिंट का पर्शन पत्र पढ़ने का होगा और यह अपना नहीं है यह अपने रूल्स नहीं यह सीब्यसी के रूल्स है नीट और के लिए वो इतना ही आपको एक ट्रांस्पारेंट बोतल लेकर जानी होगी हैंड सैनेटाइज दिर्की साथी साथ मास्क वगरा लेकर जाना होगा और भी कुछ रूल्स होंगे वह आपके अड्मिट गार्ट पर रिलीज कर दिया जाएंगे और साथ-साथ सीब्यसी के कि जो स्टूडेंस हैंडिकैप हैं जो अपने साथ एक अपना हैलपर लेकर जाते हैं तो वो स्टूडेंस जो आपनी परिक्षां से लीव कर सकते हैं उनको सीधे ही प्रमोट करते जाएगा यह रूल अभी तक सीब्यसी के लिए रखा गया है बाकि मुझे नहीं लगता कि जेई और नीट के लिए यह रूल रखा जाएगा क्योंकि सीधे परमोट किसी भी शातर को नहीं किया जाता जेई और नीट जैसी परिक्षा में ठीक है तो यह सीब्यसी के लिए है नीट और जेई के लिए क्या रूल्स और रेगुलेशन अपना जाते हैं काफी हद तक यसी के एस्पेरेंट्स के लिए उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी तन गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेज जिरूर करिएगा चैनल पर नहीं हो चैनल तो सब्सक्राइब करके लाइकिन को प्रेस कर लिजेगा थाकि ऐसी ही इंपोर